हेलो फ्रेंड्स वेल्कम यॉल ऑन यॉर पीडिया सो फ्रेंड्स एक न्यूज और वीकन से एक आटेई सर्कुलेट हो रहा है डिफरेंट वट्सैप ग्रूप्स के अंदर और जो भी आपके पास सोचल मीडिया है तो हमारे पास भी ये आटेई आया और बहुत सारे स्टुडेंट ने रिक्वेस्ट किया इसको एनलाईज करके बताओ कि क्या इसका मीनिंग है और बिसीकली बोलना तो नहीं मैं चाहता लिकिन ये एक बहुत बैड न्यूज आयर आपके लिए जो आपका रेलवेस के अंदर और वी कैंसे जो रेलवेस की seat होती है एक ESE के थूरू एंट इसके थूरू एंड इंगनिंग सर्विससे के थूरू जो आपका रेलवेस के अंदर recruitment होता है उसके regarding ये news है अब वो क्या news है पहले जहां आटी क्या है उसको हम लोग देख लेते दिख सकते हैं इसको, ओके, category wise, breakup of vacancy for recruitment of group A, group A के अंदर जो vacancy आती है, in railway through engineering service examination 2020 attached in annex array, तो ESC के तुरू कितने vacancy थी, वो इन्होंने बताया है, इसके अंदर, ओके, now, Now, consequent upon cabinet's decision to introduce Indian railway management services IRMS, अब IRMS क्या है, यह पहले ही आप सबको बता दिया गया है, your PDI के उपर, okay, तो उसको detail में आप देख सकते हैं, जाके, from next recruitment cycle, जो 2020 वाला होगा paper, Ministry of Railway has decided to withdraw its indents for services covered under engineering service examination 2020 and civil services examination 2020, except Indian Railway Protection Force IRPFS, elsewise known as RPF, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, that जो आपका withdraw word लिखा है, withdraw का meaning क्या होता है यार, कि हटा लेना, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, 2020 भी लिखा हुआ है, जो ESC 2020 and IES 2020, मतलब railway की जितनी भी vacancy थी, IESC, basically ESC 2020 and IES 2020 से, उनको withdraw कर लिया गया है, अब अगर आप 100 student में से पूछेंगे कि आपको किस department के अंदर जाना है, AS के थुरू जाई, ESC के थुरू तो maximum का answer क्या होगा, railways, और वही इनोंने, basically क्या कर लिया है, withdraw कर लिया है, all the other hand, basically बहुत सारे student ने अभी pre का exam दिया भी हम जानते हैं, और इस step के अंदर कुछ ऐसा decision आना है, बहुत ही है कि यह, basically कहन सकते है, bad news है हमारे लिए, okay, so इसके regarding जो भी update होता रहेगा, उसको थो हम लोग discuss कर लेंगे, लेकिन अभी तक जो news है, ऐसा ही news है कि vacancy को withdraw कर लिया है, okay, more clarification के लिए your media को subscribe कर लो, so that जो ऐसी notification आता है, okay, कोई और interpretation निकलता इसका, वो भी हम लोग इसके उपर discuss कर लेंगे, thank you friends, and we will meet in the next video, thank you.